येशायाह अध्याय सोलह येशाया भाविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय सोलह देश के हाकिम के लिए भेडों के बच्चों को जंगल की ओर से सेला नगर से सियून की बेटी के परवत पर भेजो और उजाडे हुए गोसले के पक्षी और उनके भठके हुए बच्चों के समान मौआप की बेटिया अरनोन की घाट पर होंगी सम्मती करो नय चुकाओ दो पहर ही अपनी चाया को रात के समान करो घर से निकाले हुआ उसको छिपा रखो जो मारे मारे फिरते हैं उनको मत पकडवाओ मेरे लोग जो निकाले हुए है वे तेरे बीच में रहे नाश करने वाले से मौआप को बचाओ क्योंकि पीसने वारा नहीं रहा लूट पार्ट फिर नहोगी देश में से अंधेर करने वाले नाश हो गये हैं और दया के साथ एक सिहासन स्थेर किया जाएगा और उस पर दावत के तंबू में सच्चाए के साथ एक विराजमान होगा जो सोच उचार कर सच्चा न्याय करेगा और धर्म के काम पर तत्पर रहेगा हमने मुवाब के गर्व के विशे सुना है कि वहाँ अत्यंत अभिमानी है उसके अभिमान और गर्व और रोश के संबंद में भी सुना है परंतु उसका बड़ा बोल गर्त ठेरेगा क्योंकि मुवाब मुवाब के लिए हाय हाय करेगा सब के सब हाहा कार करेंगे किरह रहसत की दाक की टिकियों के लिए वे अतिनिराश होकर लंबी लंबी सास लिया करेंगे क्योंकि हिश्पोन की खेत और सिबमा की दाक लताएं मुर्जा गए अन्य जातियों के अधिकारियों ने उनकी उत्तम उत्तम लताओं को काट काट कर गिरा दिया है वे याजेर तक पहुंची है वे जंगल में भी फैली गई और बढ़ते ताल के पार दूर तक बढ़ गई थी मैं याजेर के साथ सिबमा की दाखलताओं के लिए भी रूँगा हेज़कोन और इलाले मैं तुम्हें अपनी आसों से सिंचूँगा क्योंकि तुम्हारे दुपकाल के फलो के और अनाच काटनी के समय की ललकार सुनाए पड़ती है और फलदाए बारियों में से आनन्द और मगनता जाती रही और दाख की बारियों में गीत न गाया जाएगा न हरश का शब्द सुनाए देगा ताकरस के कुंड़ों में कोई दाख न रहुनेगा क्योंकि मैं उनके शब्द के हरश को बंद करूँगा इसलिए मेरा मन मौअक के कारण और मेरा रध रहे हैरेस के कारण विनाकासा शब्द देता है और ऐसा होगा कि जब मौअक उचे स्थान पर मौअ दिखाते दिखाते धक जाए और प्राटना करने को अपने पवित्र स्थान में आए तो उसे कुछ लाब नहोगा यही तो वह बात है जो यहवा ने इससे पहले मुवाब की विशे में कही थी परन्तु अब यहवा ने यो कहा है कि मजदुरों के वर्षों के समान तीन वर्ष के भीतर मुवाब का विभाव और उसकी भीडवार सब तुच्छ ठेरेगी और थोड़े ही बचेए जिनका कोई बाल न होगा ये साया है भाविश वक्ता की पुस्तक अध्याय सत्रह ये साया है ये साया है अध्याय सोलह ये साया है भाविश वक्ता की पुस्तक अध्याय सोलह देश के हाकिम के लिए भेडो के बच्चों को जंगल की ओर से सेला नगर से सियोन की बेटी के परवत पर भेजो और उजाड़े हुए गोसले के पक्षी और उनके भठके हुए बच्चों के समान मौआप की बेटिया अरनोन की घाट पर होंगी सम्मती करो नय चुकाओ दो पहर ही अपनी छाया को रात के समान करो घर से निकाले हुए उसको छिपा रखो जो मारे मारे फिरते हैं उनको मत पकड़वाओ मेरे लोग जो निकाले हुए हैं वे तेरे बीच में रहे नाश करने वाले से मौआप को बचाओ क्योंकि पीषने वाला नहीं रहा लूट पार्ट फिर नहोगी देश में से अंधेर करने वाले नाश हो गये हैं और दया के साथ एक सिहासन स्थेर किया जाएगा और उस पर दावत के तंबु में सच्चाए के साथ एक विराजमान होगा जो सोच उचार कर सच्चा न्याय करेगा और धर्म के काम पर तक्तर रहेगा हमने मुवाब के गर्व के विशे सुना है कि वहाँ अत्यंत अभिमानी है उसके अभिमान और गर्व और रोश के संबंद में भी सुना है परंतु उसका बड़ा बोल वर्त ठेरेगा क्योंकि मुवाब मुवाब के लिए हाई हाई करेगा सब के सब हाहा कार करेंगे किरहरास्त की दाक की टिकियों के लिए वे अतिनिराश होकर लम्बी-लंबी सास लिया करेंगे क्योंकि हेश्पॉन की खेत और सिबमा की दाक लताएं मुरशा गए अन्य जात्यों के अधिकार्यों ने उनकी उत्तम उत्तम लताओं को काट काट कर गिरा दिया है